NMDC के Q4 के रिज़ल्ट के बारे में तो NMDC के Q4 के रिज़ल्ट आ गए हैं, चेक कर लेते हैं कैसे हैं <clears throat> NMDC के Q4 के रिज़ल्ट। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। Q1 के रिज़ल्ट आने ही वाले हैं, जुलाई से शुरू हो जाएंगे सारे Q1 के रिज़ल्ट, उन सब का भी अपडेट आपको देखने को मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो करना लाइक। डिविडेंड की बात करें तो जी नहीं, बिल्कुल भी कोई भी ऐसा तो डिविडेंड ऑन फेस तो दिख नहीं रहा है। स्टैंड अलोन रिजल्ट है, हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट एक बार चेक करेंगे। तो ये सेगमेंट वाइज हो गया। कंसोलिडेटेड रिजल्ट एक बार हम चेक कर लेते हैं कैसे आपको कंसोलिडेटेड रिजल्ट आते हुए देखने को मिल रहे हैं। कंसोलिडेटेड रिजल्ट की अगर हम बात करें तो वो सारे ही फिगर्स आपको रुपीज़ इन करोड़ में आते हुए देखने को मिलने वाले हैं। टोटल इनकम की बात करें six thousand nine hundred last quarter, four thousand four hundred last year, three thousand two hundred. Y on Y भी ग्रोथ है, क्यू ऑन क्यू भी ग्रोथ है, फाइनेंशियल ईयर ऑन ईयर भी ग्रोथ आती हुई आपको देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस की बात करें, एक्सपेंसेस एल के से आपको एक्सपेंसेस भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। प्रॉफिट फॉर the period की अगर हम बात करें two thousand eight hundred and thirty five crore, last quarter twenty one hundred था, लास्ट ईयर 347 करोड़ था। वाई ऑन वाई तो शानदार ग्रोथ आई है, क्यू ऑन क्यू भी अच्छी खासी ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है। Financial year on year almost मैं कह सकता हूँ डबल होते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। ईपीएस की बात करें, साढ़े ग्यारह का ईपीएस साढ़े बीस का हो गया है, ऑलमोस्ट डबल हो गया है। एक का ईपीएस दस का हो गया है, सात का ईपीएस दस का हो गया, ऑलमोस्ट दस का हो गया है। ओवरऑल रिजल्ट की बात करें काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हुए देखने को मिल रहा है। अगर किसी के पास है होल्ड की राय होगी। इन सब कंपनीज में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मेरे को थोड़ा, थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की लगता है, तो अगर किसी के पास है होल्ड कर सकते हैं, पार्ट प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। फ्रेश इन्वेस्टमेंट मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा, इससे काफ़ी अच्छे ऑल्टरनेटिव्स आपको मिल जाएंगे, लेकिन फ्रेश इन्वेस्टमेंट मेरी राय नहीं होगी। ये मेरा ओपिनियन है, मैं कोई इससे भी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, आप आपके एडवाइज़र से कंसल्ट करके ही डिसीजन लीजिएगा। धन्यवाद।